नमस्कार दोस्तों, इन पन्नों में, मेरे हाथ में जो पन्ने हैं, इन पन्नों में बॉम्बे हाईकोर्ट के एक जजमेंट का कुछ अहम हिस्सा है। यह जजमेंट है बॉम्बे हाईकोर्ट की औरंगाबाद पीठ ने जो जजमेंट सुनाया है शुक्रवार को। जजमेंट किस बारे में? Tablighi Jamaat के कुछ ऐसे विदेशी मेहमान जो दुनिया के अलग-अलग देशों से आए थे, लॉकडाउन के वक्त महाराष्ट्र के एक शहर में फंसे, उनके खिलाफ कई धाराओं में मामला दर्ज किया गया और उन्हें जेल में बंद किया गया। उनतीस ऐसे लोगों ने बॉम्बे हाईकोर्ट में याचिका दायर की। उस याचिका को सुनने के बाद बॉम्बे हाईकोर्ट की औरंगाबाद बेंच ने न सिर्फ उन विदेशी मेहमानों के खिलाफ FIR को रद्द किया, बल्कि जजमेंट में जो कुछ कहा वो आज आपको सुनना समझना जरूरी है, क्योंकि इस जजमेंट में जो बातें कही गई है वो बातें और जजमेंट में कहे गए शब्द देश के कई चैनलों के संपादक, कई चैनलों के नामचीन महान एंकर और देश में Tablighi Jamaat के खिलाफ माहौल बनाकर देश के मुसलमानों पर निशाना साधने वाले लोगों पर तमाचा है, उन तमाम लोगों पर तमाचा है, उन तमाम पत्रकारों पर तमाचा है, उन तमाम बुद्धिजीवियों पर तमाचा है, उन तमाम फर्जी राष्ट्रवादियों पर तमाचा है, उन तमाम नफरत के पुतलों पर तमाचा है और उन तमाम नेताओं पर तमाचा है जो Tablighi Jamaat की आड़ में इस देश के एक धर्म विशेष को निशाना बना रहे थे, लगातार ऐसे इल्जाम लगा रहे थे कि Tablighi Jamaat के जो लोग विदेशों से आए हैं या जो देश में हैं वो जानबूझकर देश में कोरोना फैलाना चाहते हैं, ये कोरोना बम है, ये कोरोना जिहाद है, ये इस्लामिक जिहाद है, न जाने क्या-क्या कहा गया और चैनलों पर कहा गया। उन तमाम लोगों के लिए ये जजमेंट है। जजमेंट शुक्रवार का है, आपको सुना दे रहा हूं, लेकिन इस जजमेंट पर उन तमाम पत्रकारों, एंकर्स और संपादकों की महफिल में, शाम को सजने वाली बहसों की महफिल में कोई चर्चा नहीं होगी, इस पर कोई डिबेट नहीं होगा, इस पर कोई बात नहीं होगी, क्योंकि यह तमाचा उनके चेहरे पर है, यह तमाचा उनके उस अतीत पर है, उनकी उस मुहिम पर है जो उन्होंने चलाई थी हफ्तों हफ्तों तक। तो क्या है, सुनिए, कुछ लाइनें बताता हूं और उसके बाद क्यों तमाचा है यह बताता हूं। यह बॉम्बे हाईकोर्ट की औरंगाबाद पीठ का फैसला है।
उनतीस विदेशी नागरिकों ने जो मरकज में हिस्सा लेने आए थे और महाराष्ट्र के अहमदनगर में थे उस वक्त जिस वक्त लॉकडाउन का ऐलान हुआ, और उसके बाद कैसे फंसे, और फंसे तो उनके खिलाफ कई धाराएं लगाई गई और उसके बाद उन्होंने बॉम्बे हाई कोर्ट में याचिका दायर की और याचिका की सुनवाई करते हुए फैसले हैं। पहले फैसले का अंश, उसके बाद पूरा मामला आपको बताता हूं, सुनिएगा गौर से। मुंबई हाईकोर्ट की दो जजों की पीठ, जिसमें टीवी नलवडे और सेवलीकर, दूसरे जज एमजी सेवलीकर, इनका यह फैसला है। जो खास पॉइंट है सबसे पहले वहीं से शुरू करता हूं। इन विदेशी मेहमानों के खिलाफ मैं हिंदी में अनुवाद कर रहा हूं, जजमेंट अंग्रेजी में है। लाइव लॉ एक वेबसाइट और ट्विटर हैंडल है, वहां से भी मैंने जजमेंट के कुछ हिस्से लिए हैं, इसलिए क्रेडिट उनको भी। इस जजमेंट में कहा है, इन विदेशी मेहमानों के खिलाफ टीवी मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में जमकर प्रोपेगेंडा चलाया गया। Delhi मरकज में आए लोगों के खिलाफ यह माहौल बनाने की कोशिश हुई कि ये विदेशी ही भारत में कोरोना फैलाने के लिए जिम्मेदार हैं, और अगर इसको देखें तो ऐसा लगेगा कि इन लोगों के खिलाफ बुरी तरह से उत्पीड़न किया गया। यह जजमेंट में लिखा गया है, यह बॉम्बे हाईकोर्ट के जजों ने लिखा है। जजों ने कहा है कि टीवी मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने विदेशों से आए मेहमानों के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया, इस तरह से मुहिम चलाई जैसे लगे कि देश में कोरोना इन लोगों ने फैलाया। यह जजमेंट में लिखा गया। उस जजमेंट में आगे क्या लिखा गया वो भी बताता हूं। अलग अलग देशों से लोग आए थे, उन्होंने अपना पक्ष रखा, उन्होंने क्या कहा वो भी बताता हूं। लेकिन कहीं इस पर बहस क्यों नहीं हो रही है? जिन लोगों ने, जिन पत्रकारों ने, जिन राष्ट्रवादी पत्रकारों ने, जिन नफरत के पुतलों ने सोशल मीडिया से लेकर टेलीविजन मीडिया पर दिन रात बहसें की, दिन रात पेंट किया, एक चैनल के पत्रकार उछल उछल कर कहते थे ये इटली बनाने की कोशिश है भारत को, जानबूझकर आए, ये कोरोना बम है, चीखते रहे कई दिनों तक। लेकिन इस पर कोई बात नहीं होगी, क्योंकि ये तमाचा, ये जजमेंट उनके मुंह पर तमाचा है, जो तब हफ्तों हफ्तों तक चीखते रहे कि ये साजिश थी। लापरवाही एक अलग चीज है, साजिश, और साजिश के तौर पर उन्हें देश का दुश्मन बताया गया। और क्यों? क्योंकि उनका निशाना हजार दो हजार मरकज के लोग नहीं थे, निशाने पर एक धर्म विशेष था, क्योंकि उनके भीतर जो नफरत थी वो मरकज के खिलाफ मुहिम में तब्दील होती रही हफ्ते हफ्ते तक। चलिए जजमेंट में क्या है, जज ने लिखा, जजों ने लिखा, इन लोगों की धार्मिक गतिविधियों से कहीं ऐसा नहीं लगता, पता नहीं चलता कि ये लोग यहां धर्म परिवर्तन कराकर लोगों को इस्लाम धर्म में शामिल करने के लिए आए थे।
इनकी भाषा भी हिंदी और उर्दू नहीं है, ये अलग अलग विदेशी भाषाओं में अरबी और फ्रेंच बोलने वाले लोग हैं और कहीं जो दस्तावेज अदालत में आए हैं उससे भी इस बात की कोई पुख्ता जानकारी नहीं मिलती है। ये जजों ने कहा, जो खास ऑपरेटिव पॉइंट था। अब इसके बाद बहुत सारी चीजें हैं जो मैं बताने से पहले आपको जानकारी दे दूं कि हुआ क्या था। दरअसल 29 ऐसे लोगों ने याचिका दायर की जो इंडोनेशिया, घाना और दो तीन और देशों के नागरिक थे, तंजानिया और दो और देश। इन लोगों ने याचिका दायर करके कहा कि वो आए थे जब भारत घूमने के लिए और तबलीगी जमात में हिस्सा लेने, तो उन्होंने जो लिखा है और जो कहा अपनी याचिका में बहुत अहम है, उसको भी सुनना पड़ेगा। और सुनिए, उन्होंने कहा था कि वीजा नियमों के मुताबिक उन्हें किसी भी मस्जिद या धार्मिक स्थल पर जाने की पाबंदी नहीं थी। उन्हें स्थानीय प्रशासन को सूचित करने के लिए भी उस वीजा के मुताबिक करना जरूरी नहीं था, लेकिन फिर भी उन्होंने ये किया। उसके बाद उन्होंने कहा कि वो भारत आए थे, वैलिड वीजा पर आए थे, वीजा के जो कायदे कानून थे उसका पालन करके आए थे। वे लोग भारतीय संस्कृति, परंपरा, मेहमान नवाजी और खान पान का अनुभव करना चाहते थे, इसलिए भारत आए थे। एयरपोर्ट पर लैंडिंग के बाद उनकी कोविड के लिए जो भी स्क्रीनिंग होती है, ज़रूरी स्क्रीनिंग हुई। स्क्रीनिंग के बाद उन्हें जाने दिया गया। उन्होंने मरकज में हिस्सा लिया और उसके बाद वो अहमदनगर गए। उनके मुताबिक उन्होंने कहीं भी कानूनी तौर पर कुछ भी उल्लंघन नहीं किया। यहां तक कहा कि अहमदनगर पहुंचने के बाद उन्होंने अहमदनगर के जो एसएसपी थे उनको अपने आने की सूचना भी दी कि हम अहमदनगर पहुंच गए। उसके बाद क्या हुआ, लॉकडाउन का ऐलान हुआ। पहले जनता कर्फ्यू 22 तारीख को, 22 मार्च को, फिर 24 से लॉकडाउन। उन्होंने लिखा, याचिकाकर्ताओं ने कोर्ट में कहा कि लॉकडाउन के ऐलान के बाद गाड़ियों की आवाजाही बंद हो गई, होटल से लेकर लॉज तक बंद हो गए, कहीं रहने की कोई जगह नहीं थी, तब कुछ मस्जिदों ने उन्हें शरण दी। ये उन्होंने कहा, कहीं आ जा नहीं सकते थे, ये उन्होंने कहा। और उसके बाद जब उन्होंने अपने तर्क वितर्क जो भी याचिकाकर्ता की तरफ से लंबी बातें कही गई है बताने से पहले, उसके बाद अब थोड़ा जजमेंट पर आते हैं जो जजों ने कहा। जजों ने कहा, जो जजमेंट का बहुत खास हिस्सा है, सुनिएगा गौर से। कोर्ट ने साफ साफ माना है कि इन्हें बलि का बकरा बनाया गया और जजमेंट का एक बहुत अहम हिस्सा है जिसमें कहा है कि कोई भी सरकार महामारी या प्राकृतिक आपदा के वक्त बलि का बकरा तलाशती है और हालात बता रहे हैं कि शायद इन विदेशियों को भी बलि का बकरा बनाया गया।
यह अदालत जजमेंट में लिख रहा है, हाई कोर्ट लिख रहा है कि शायद इन्हें भी बलि का बकरा बनाया गया, क्योंकि तर्क क्या देता है जजमेंट में हाई कोर्ट, जज क्या कहते हैं, आंकड़े बताते हैं, आज के हालात और भारत में कोरोना के ताजा आंकड़े बताते हैं, इस बात की गवाही देते हैं कि इनके खिलाफ ऐसी कार्रवाई नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि तबलीगी लेकर कोरोना आए और, और आज जो लाखों लोग ग्रसित हो रहे हैं, पचास पचास हजार का आंकड़ा हर रोज देश में आ रहा है और इतने लोग मारे गए, ये Tablighi Jamaat के शिकार तो हुए नहीं। यही जजमेंट में उनके कहने का आशय है। उसके बाद जजमेंट में क्या है और क्या अहमदनगर पुलिस ने कहा वो भी बताऊंगा। जजमेंट में कहा, ऐसा लगता है कि जज कि राज्य सरकार ने राजनीतिक मजबूरी के तहत यह फैसला किया। उस समय देश में एक माहौल बना दिया गया था चैनल्स की तरफ से, पत्रकारों की तरफ से, राष्ट्रवादी जमात की तरफ से, हालांकि मैं फर्जी राष्ट्रवादी कहता हूं, ऐसा माहौल था। उस माहौल में ऐसे फैसले पकड़ धकड़ जरूरी थी, तो ये कोर्ट ने लिखा। और इन पर जो आरोप लगे, जिन धाराओं में इन्हें पकड़ा गया या इनके खिलाफ मामला दर्ज हुआ, वो आईपीसी की अलग अलग धाराएं थी। महामारी रोग अधिनियम, महाराष्ट्र पुलिस अधिनियम, आपदा प्रबंधन अधिनियम, विदेशी नागरिक अधिनियम, ऐसे कई धाराएं धाराएं और ऐसे जो अधिनियम होते हैं जो आपदा के समय लागू होते हैं, उन सब के तहत इन पर मामला दर्ज किया। कोर्ट ने मीडिया को भी फटकार लगाई और FIR रद्द करने का आदेश दिया। और उसके बाद जो कहा कोर्ट ने, हालात को देखकर, ये जजमेंट के हिस्से को मैंने अनुवाद किया हिंदी में, तो हो सकता है एक दो लाइन उसको अनुवाद में शब्द का हेरफेर हो, लेकिन अनुवाद है। हालात को देखकर सवाल भी सवाल पैदा होता है कि क्या हम लोग अपनी संस्कृति और परंपरा के हिसाब से काम कर रहे हैं? ये जजमेंट में सवाल पूछा गया। कोविड की वजह से जो हालात पैदा हुए उसमें हमें ज्यादा सहनशीलता दिखाने की जरूरत थी, ज्यादा संवेदनशील होने की जरूरत है। और इसमें सहनशीलता का अंग्रेजी में उन्होंने कहा टॉलरेंस, जिसको लेकर बहुत सवाल आज की तारीख में टॉलरेंस पर हो जाते हैं। टॉलरेंस ही लिखा हुआ, मैंने उसको हिंदी में अनुवाद किया, ये इसमें जजमेंट में कहा है। उसके बाद इसी जजमेंट का हिस्सा है कि खासकर मेहमानों के मामले में सहनशीलता और संवेदनशीलता, मेहमानों के मामले में आरोप से साफ पता चलता है कि विदेश से आए लोगों को की मदद करने की बजाय हमने उन्हें जेल में डाल दिया, उन पर वीजा नियमों के उल्लंघन के आरोप लगा दिए, जैसे कि कोरोना फैलाने के लिए वही लोग जिम्मेदार थे। ये कोर्ट ने कहा। ये सारी बातें हम सब लोग उस दौर में कई वीडियो में मैंने कहा है, अगर अप्रैल के वीडियो देखेंगे, मई का वीडियो देखेंगे, जो हम सब लोग, हम जैसे लोग महसूस कर रहे थे, करीब करीब उसी तरह की भाषा में वही शब्द है कोर्ट के। क्योंकि कोई इंसान, कोई नागरिक, जज भी एक नागरिक होता है, एक इंसान होता है, एक संवेदना जज के भीतर भी होती है, तो ये इसमें दिखती है।
उसके बाद उन्होंने जजमेंट में एक लाइन है, एक पैराग्राफ, उसका आखिरी हिस्सा है, ये वक्त है जब हमें कुछ पॉजिटिव स्टेप लेकर इन लोगों को जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई करनी चाहिए। ये भी जजमेंट में लिखा हुआ है। उसके बाद हुआ ये था कि इस मामले में उनतीस विदेशी थे, पांच देशों के थे, घाना, इंडोनेशिया और तंजानिया और दो और देश, और उसमें छह भारतीय भी हैं जिनके खिलाफ मामला दर्ज किया गया। वो वो लोग थे जिन्होंने मस्जिदों के ट्रस्टी हैं दरअसल, जिन्होंने इन लोगों को लॉकडाउन के बाद अपनी मस्जिदों में शरण दी थी इन विदेशियों को, उनके खिलाफ भी मामला दर्ज किया गया। पूरा FIR को क्वैश कर दिया है हाई कोर्ट ने। उसके बाद हाई कोर्ट ने क्या कहा, याचिकाकर्ता ने जो दलील दी अपने बचाव में, उसके बाद जो हाई कोर्ट ने कहा वो और अहम है। जस्टिस नलवडे ने कहा कि कोर्ट में पेश दस्तावेज और वीजा मैनुअल के मुताबिक भी देखें तो ये विदेशी अगर धार्मिक स्थानों पर गए भी, अगर मस्जिद में गए या जहां भी गए या धार्मिक गतिविधियों में इन्होंने हिस्सा भी लिया तो ये कोई गलती नहीं थी, इन्होंने कहीं से वीजा नियमों का उल्लंघन नहीं किया है, जस्टिस ने लिखा है, क्योंकि ऐसा इस्लाम में कन्वर्ट नहीं कर रहे थे किसी को, तो इसलिए इन्होंने लिखा है अपने जजमेंट में। और उसके बाद इस बेंच ने सुनवाई करके ऐतिहासिक ये जजमेंट दिया। इन सभी के खिलाफ पुलिस ने, जो पुलिस की तरफ से जो जानकारी है उसके मुताबिक, इन सभी के खिलाफ अहमदनगर पुलिस ने कथित तौर पर गोपनीय सूचना के आधार पर, पुलिस ने गोपनीय सूचना के आधार पर मस्जिदों में रहने के आरोप में इन लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया था और पुलिस का आरोप था कि ये लोग धार्मिक गतिविधियों में हिस्सा ले रहे थे, मरकज का प्रचार कर रहे थे, यही अहमदनगर पुलिस ने कहा है, और जो कर रहे थे ये सारा वीजा नियमों का उल्लंघन था, ये अहमदनगर पुलिस ने कहा। अहमदनगर के एसएसपी ने कहा याचिकाकर्ता उन जगहों पर इस्लाम का प्रचार करने के लिए गए थे, इसलिए उनके खिलाफ अपराध दर्ज किया गया किया जिसे खारिज किया जज ने, कि ये कहीं ऐसा नहीं लग रहा है कि इस्लाम का प्रचार कर रहे थे या किसी को इस्लाम परिवर्तित, धर्म परिवर्तित करके इस्लाम स्वीकार करवा रहे थे, ये कोर्ट ने कहा। कोर्ट ने यह भी कहा रिकॉर्ड पर मौजूद दस्तावेज दिखाते हैं कि Tablighi Jamaat मुस्लिमों का कोई अलग संप्रदाय नहीं है, बल्कि यह केवल धर्म सुधार का आंदोलन है। सुधार के कारण प्रत्येक धर्म वर्षों में विकसित हुआ है, क्योंकि समाज में बदलाव के कारण सुधार हमेशा आवश्यक होता है। और फिर रिपीट कर दें, कोर्ट ने कहा यह अनुमान नहीं लगाया जा सकता कि दूसरे धर्म के व्यक्तियों को इस्लाम में परिवर्तित करके विदेशी लोग इस्लाम धर्म का प्रसार कर रहे थे। यह कोर्ट के जजमेंट का हिस्सा है। तो ये दोस्तों उस दौर में क्या हुआ था ये सब आपने देखा, कैसे दिन रात चैनलों पर खबरें चली, कैसे धर्म विशेष को टारगेट किया गया और जिन लोगों ने थोड़ा भी पक्ष लिया या हम जैसे लोगों ने अगर कहा कि आप Tablighi Jamaat की आड़ में, अगर Tablighi Jamaat में लापरवाही हुई मरकज में, उसकी आड़ में पूरे धर्म को चिन्हित कैसे, टारगेट कैसे कर सकते हैं, तब हम जैसे लोगों को भी गालियां पड़ी। जिन लोगों ने भी अगर थोड़ा पक्ष लिया, जिन लोगों ने भी मीडिया की भूमिका पर सवाल उठाए, उन सब की को भी गालियां, ट्रोल ब्रिगेड जो पूरी होती है, IT cell सक्रिय थी और लगातार सबको पाकिस्तान परस्त, मुस्लिम परस्त, इस्लामोफोबिया जैसा माहौल बना। तो ये आ, मोटे तौर पर मेरा आज का वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए कि एक बार अपने गिरेवान में झांकें, इस जजमेंट को पढ़ें, जो शायद नहीं पढ़ेंगे और पढ़ेंगे भी तो नज़रअंदाज करेंगे, ऐसा लगेगा कि उन्होंने नहीं पढ़ा। नहीं तो जब आप हफ्ते तक, कई हफ्तों तक अगर Tablighi Jamaat को टारगेट करने के बहाने एक धर्म विशेष को लगातार टारगेट करते हैं, बदनाम करते हैं, उन पर साजिश का इल्जाम लगाते हैं और उसके बाद अलग अलग शहरों में ऐसे लोगों को पकड़कर जेल में बंद कर दिया जाता है क्योंकि आप ऐसी मुहिम चलाते हैं। यही जज ने लिखा है, यही जजमेंट में लिखा है कि प्रोपेगेंडा चलाया गया और बलि का बकरा बनाया गया क्योंकि सियासी मजबूरी थी राजनीतिक तौर पर सरकार की, और सरकार ने बलि का बकरा तलाशा क्योंकि देश में ऐसा माहौल बना दिया गया। तो आज तो एक बार अपनी अंतरात्मा की आवाज सुने, जरा झांकें अपने भीतर, वो तमाम लोग जिन्होंने उस दौर में देश में ऐसा माहौल बनाया, लेकिन झांकेंगे नहीं, वरना बहस इस पर होनी चाहिए थी कि क्या भूल हुई, क्या चूक हुई, या जजमेंट के अहम पहलू क्या है। फिलहाल इस वीडियो को दोस्तों यहीं खत्म करते हैं। बहुत सुकून की बात है कि चलिए अदालतें अभी भी हैं जो ऐसे फैसले देती हैं और ये लैंडमार्क जजमेंट है। कई बार जजमेंट की लाइनें बहुत अहम होती है, ये लैंडमार्क जजमेंट है, इतिहास में याद रखा जाएगा कि ऐसा भी जजमेंट हुआ जब एक धर्म विशेष के लोगों को और विदेशी मेहमानों को, यही कोर्ट के जजमेंट में बार बार इनके मेहमान होने की अहमियत बताई गई है कि ये विदेशी भारत आए और हमने इनके साथ क्या किया, हमने इनका उत्पीड़न किया। जजमेंट के अलग अलग हिस्सों में यही बात कही गई है। मोटे तौर पर सारी बात मैंने बता दी दोस्तों। अगर आप में से किसी दोस्त ने, साथी ने मेरा वीडियो सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे, अच्छा लगेगा, ताकि मेरी बात ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे। आप सभी दोस्तों को नमस्कार।